मुरादबाद के दिल्ली रोड इस्थित मनुहरपूर में इस्थापित एग्री क्लिनिक एग्री बिजनस सेंटर के डारेक्टर डॉक्टर दीपक पेंदी रत्ता ने कहा कि किसान अपनी आई को दुगना करने के लिए खेती के साथ पशुपालन भी कर रहे हैं किसान विभी ने प्रकार के पशुपाल कर अच्छा मुनाफ़ा कमा रहे हैं कड़कनात मुर्गा पालन लोग जादा मुनाफ़ा कमा सकते हैं पोशक तत्वों से भरपूर कड़कनात मुर्गे की मांग दिन प्रते दिन मार्किट में बढ़ती जा रही है साथियों ने कहा कि कड़कनात मुर्गे को सही तरीखत से पालन करने के लिए हमारे यहां प्रशिक्षन प्रदान किया जा रहा है कड़कनात मुर्गे की पहचान मासूम सभी कारण काला होता है सफेद चिकन की तुल्ला में इसमें कॉलिस्ट्रोल की मात्रा काफी कम होती है फैट की मात्रा कम होने के चलते इसे रदे और मधुमे के रोगों के लिए भी बहुत फाइदे मंद माना जाता है कड़कनात मुर्गा रोग प्रतिरोदक शम्ता के साथ कम वसा, प्रोटीन से भरपूर, रदे, श्वास और एनेमिक रोग्यों के लिए लापकारी है मुर्गे के अन्य प्रजाती और उसके अंडों की तुल्ना में कड़कनात मुर्गा काफी महगा होता है इसका एक अंडा करीब 20-30 और मुर्गा 1500-2000 रुपे प्रति किलो तक असानी से बिख जाता है जबकि इस प्रजाती के मुर्गे की किमत कड़कनात मुर्गे से तीन गुना जादा होती है वास्तब में कड़कनाथ जो है एक ऐसी ब्रीड है रुम पक्षिओं में मुर्गियों में जो एक कला सोना कहलाती है कला सोना से मतलब यह का कि उससे बहुत अच्छी आंदनी की जा सकती है और यह इसमें प्रोटीन डिच होता है इसका अंड़ जो होता है और protein की मात्रव उसके अंदर बहुत ज़ादा होती है और fat की मात्रव बहुत कम होती है अन्य मुर्गियों के उपेक्षा जो अंड़े होते हैंगे और जो इसका मास होता है और खुन वो दोनों काला होता है और काफी hard breed होती है इसको इसको बिमारी बहुत मुश्किल से लगती है ना के वरावर बिमारी होती है इसलिए इसको किसी तरीकी की कोई दवाई भी नहीं दे जाती है और किसी बिमारी से अभी तक जब हम पाल रहें जब से हमने इसको किसी बिमारी से कोई एक भी पक्षी को मरते वह नहीं देखाएग वो ही हम इनको दे देते हैं मटर के छिलके हैं वो ये खा लेते हैं तो इस तरीके से जो भी एक मक्हा के भुंटे आते हैं तो भुंटे के भुंटे हम इनको दे देते हैं तो ये वो खाते रहते हैं इस तरीके से ये ऐसी चीछे खा लेते हैं जिसके अंदर प्रोटीन होती है और इनको ऐसा जरूरी नहीं है कि कोई ऐसा दूसरा आहर दिया जाए जहां तक इनके पालने की बात है एक मुर्खी जो होती है कड़कनाद जो मुर्खी है यह एक साल के अंदर सौ से लेकर के 120 सक अड़े देती है और बाजार में आजकल सर्दियों में तो इसकी बहुत जाला डिमांड हो जाती है गर में घन रहती है एड़े खाने वाले जो लोग है वह वर्स पूरा वर्स बर अंडे खाते हैं और उसके मिलभा बहुत सारी और हमारे केह् केक बंते हैं या कुछ और ऐसी जो sådan चीजह से जिन का होता है वो पांच महीने से छे महीने के अंदर लगभग डेड़ से पौने दो किलो वजन ले लेता है और बाजार में वो पंद्रह सो से फार्मी मुरगा जो खाते हैं जो पैतालिस दिन में चालिस से बैतालिस दिन में तैयार हो जाता है लेकिन उसको रोजाना आंटिवाटिक देनी पड़ती है और जो माने आहार में अगर दवा जाएगी तो हम खाने वाला भी ऐस्पदाल जरूर जाएगा ये कटू सकते हैं त जो इस तरीके के खा रहे हैं तो उनके खान-पान में बहुत अच्छा हो रहा है जी अच्छा डोक्त सब्सक्राइब चाते हैं कि करीब ऐस प्रॉस्प्रोस्यमेट संग्सां की बात कि परीब कितने लोग होंगे जो इस तरीके से चूच लेया के अपना काम रोजगा सब्सक्राइब कर सकते हैं नोकरी अपेकिसा उनको एक अच्छा लाब अष्जित कर सकते हैं